Hello student, welcome once again. बच्चों इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, चौवालीस और जो पैंतालीस नंबर का क्वेश्चन है इसे सॉल्व करेंगे। और उसके बाद ये देखो जो मेरा पैंतालीस नंबर का क्वेश्चन है ना, ये सेम टू सेम है बत्तीस की तरह ही, बस वहाँ पर इक्कीस पहले लिख दिया था, यहाँ पर इक्कीस लास्ट में लिख दिया है। वहाँ पर सिक्स जो था वो पहले था और यहाँ पर लास्ट में है, तो यानी बस इसी क्वेश्चन को नंबर को आगे पीछे करके दे दिया गया है। तो अगर आपने ये वीडियो देखा होगा तो ये आपसे ईजिली सॉल्व हो जाएगा। अगर आपने नहीं देखा ये वाला वीडियो तो इसका लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ जाकर के आप all videos of chapter three में क्लिक करना ना, तो इस चैप्टर के आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। तो वो वाला वीडियो आप देख लेना, मैं यहाँ पर फालतू में आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, आपका भी और अपना भी। और ये फोर्टी फाइव वाला हम लोग सॉल्व नहीं करेंगे, आप ये वाला वीडियो देख करके इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हो। इस वीडियो में हम लोग ये दोनों जो क्वेश्चन है ना, इसको जल्दी से ये सॉल्व कैसे करना है मैं आपको समझा देता हूँ। तो देखो ये मेरा फोर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन है, ये ना सेम टू सेम है थर्टी थ्री की तरह ही, वहाँ पर भी बीच में रूट आया था, यहाँ पर भी बीच में रूट आया है। तो आइए कैसे सॉल्व करना है मैं बता देता हूँ आपको। इधर क्या दिया हुआ है, टू और थ्री दिया हुआ है, यानी बीच वाले नंबर को कुछ ऐसा लिखना है आपको ताकि टू थ्री जा हमारा कितना होता है, सिक्स होता है ना। तो इसको जब हम लोग प्लस माइनस करें तो इतना ही आंसर है, लेकिन जब अपन मल्टीप्लाई करें तो सिक्स आ जाए। तो बताओ इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, एकदम सिंपल है। देखो जब कभी भी बीच में अगर रूट वाला है ना तो भले वो लगता थोड़ा टफ है, देखिए जैसे मैंने आपको थर्टी एट वाले में बताया था कि फोर्टीन रूट में वहाँ पर था, तो उसको कैसे सॉल्व करना है वैसे यहाँ पर करना है आपको। थ्री रूट थ्री है ना, तो इसको आप क्या करो, टू रूट थ्री कर दो प्लस में वन रूट थ्री कर दो। तो इससे होगा क्या कि जब आप इन दोनों का मल्टीप्लाई करोगे तब कितना आएगा, पहले तो आप देखो दोनों को ऐड करोगे तो आपका थ्री रूट थ्री आ जाएगा, सिंपल जितना अपने को लाना है। उसके बाद जब आप इनका मल्टीप्लाई करोगे तो देखो टू वन आपका टू आ जाएगा और मल्टीप्लाई में थ्री और रूट थ्री का जब मल्टीप्लाई होगा तो थ्री हो जाएगा पूरा पूरा। फिर ये टू थ्री जा सिक्स आ गया, यानी इनका मल्टीप्लाई करने के बाद सिक्स भी आ जा रहा है और प्लस करने के बाद थ्री रूट थ्री भी आ जा रहा है। तो बस इसी टर्म पे हम लोग क्या करेंगे, इसको स्प्लिट करेंगे। ये हो जाएगा मेरा टू एक्स का स्क्वायर प्लस में टू रूट थ्री एक्स और प्लस में वन रूट थ्री एक्स। आप यहाँ पर वन नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा, क्योंकि रूट थ्री का मतलब ही होता है वहाँ पर एक वन छुपा हुआ है। और ये जो प्लस में थ्री है इसको उतार दो। अब देखो यहाँ पर क्या क्या कॉमन मिल रहा है, दोनों में टू कॉमन मिल रहा है और एक्स भी कॉमन मिल रहा है, तो टू एक्स को बाहर निकाल दो, एक एक्स यहाँ पर बच जाएगा, यहाँ पर से रूट थ्री बच जाएगा। ठीक है, यही ना होगा, टू एक्स का जब मल्टीप्लाई होगा एक्स से तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा और टू एक्स का जब रूट थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो टू रूट थ्री एक्स आ जाएगा। अब इन दोनों में देखो क्या कॉमन मिल रहा है, तो यहाँ पर रूट थ्री है और यहाँ पर देखो ये वन है ना, इसको आप दिमाग से निकाल दो, क्योंकि यहाँ पर वन रहना और नहीं रहना एक ही बात है, इसको नहीं लिखा जाता है। जैसे डिनोमिनेटर में वन को नहीं लिखते हैं ना, वैसे किसी भी नंबर के बगल में मल्टीप्लाई में वन नहीं लिखा जाता है, है ना। तो टू रूट थ्री और रूट थ्री एक ही चीज़ है। तो देखो यहाँ पर थ्री है, यहाँ भी रूट थ्री है, दोनों रूट थ्री के टेबल में आ जाएंगे। कुछ कैसे आएंगे देखो यहाँ पर ये रूट थ्री जो होगा हमारा, ऐसे हम लोग बाहर ले लेते हैं तो यहाँ पर से हमारा x बच जाएगा। और हम क्या जानते हैं, रूट थ्री में रूट थ्री का अगर मल्टीप्लाई करते हैं तब मेरा पूरा पूरा थ्री आ जाता है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर समझाया था। तो ये रूट थ्री यहाँ पर, यानी हम लोग जब थ्री दिया हुआ है तो जब हम रूट थ्री को बाहर लेंगे तो एक रूट थ्री वहाँ पर बच जाएगा, ये ध्यान रखना। ठीक है, तो यहाँ पर भी x plus रूट थ्री आ गया, यहाँ भी x plus रूट थ्री आ गया, बस दोनों को कॉमन ले लो, ये हो जाएगा आपका x plus रूट थ्री एक बार, बचा क्या मेरे पास टू एक्स प्लस में रूट थ्री, तो इसको उतार दो आप, टू एक्स प्लस में रूट थ्री, ये आपका फाइनल आंसर हो गया। चलिए जो अगला क्वेश्चन है फोर्टी फोर्थ नंबर का, उसे सॉल्व किया जाए। तो देखो ये मेरा फोर्टी फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है, जहां पर बीच में वन छुपा हुआ है। देखो x है यानी कि एक वन है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर समझाया था।
तो मैंने आपको एक ट्रिक बताया है, जब भी मैं ये वन वाला क्वेश्चन सॉल्व कराया हूँ ना आपसे, मैंने एक ट्रिक बताया है कि आप क्या करना कि अगर वन लाना है इसका मतलब कि आपको अगल बगल वाले नंबर ही लेना है, जैसे कि फाइव और सिक्स ले लिया, टेन और इलेवन ले लिया, इसी टाइप से आपको नंबर को लेना है। अब आपको देखना है कि यहाँ पर हम कौन सा नंबर लें, तो इधर वन ट्वेंटी एट है, इधर फिफ्टीन है, सॉरी वन ट्वेंटी एट बोल रहा हूँ, यहाँ पर ट्वेंटी एट है केवल हमारे पास, ठीक है। तो ट्वेंटी एट और इधर हमारे पास फिफ्टीन है, तो दोनों को हम लोग मल्टीप्लाई अगर करते हैं तो देखो ट्वेंटी एट का फिफ्टीन से अगर मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो ट्वेंटी एट का टेबल अगर मैं टेन टाइम पढ़ूंगा तो टू हंड्रेड एटी आएगा और फाइव टाइम पढ़ूंगा तो वन हंड्रेड फोर्टी आ जाएगा। दोनों को ऐड कर दो तो आपका हो जाएगा ये थ्री हंड्रेड, नहीं नहीं सॉरी फोर हंड्रेड हो जाएगा। यहाँ पर एट और फोर ट्वेल्व का टू होगा, कैरी हो गया वन, तो फोर हंड्रेड आपका ट्वेंटी आ गया। तो इस तरीके से ये मेरा मल्टीप्लाई करने का निंजा टेक्निक है। आपको अगर ऐसा मजा आता है तो आप भी करना सीख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी एग्जाम में ऐसे मल्टीप्लाई मत कर देना, ये आप रफली कर सकते हो अपने माइंड को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, ठीक है। यानी कि ट्वेंटी एट का अगर मैं फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करूँ तो मेरा कितना आ रहा है, फोर हंड्रेड ट्वेंटी आ रहा है। तो बीच वाले नंबर को मुझे कुछ ऐसा स्प्लिट करना है वन को, ताकि मैं जब प्लस माइनस करूँ तो वन ही है, लेकिन जब हम मल्टीप्लाई करें तो फोर हंड्रेड ट्वेंटी आ जाए। तो जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल के तौर पे बताया, आप क्या करोगे, अगल बगल के नंबर लोगे, ठीक है, कंसेक्यूटिव नंबर जिसको इंग्लिश में बोला जाता है। जैसे कि मान लो मैं सिक्स और सेवन ले लेता हूँ, तो सिक्स और सेवन मेरा कितना होगा, फोर्टी टू हो जाएगा, और सिक्स में सेवन में से सिक्स माइनस करूंगा तो वन आ जाएगा। तो वन तो आ जा रहा है, लेकिन मल्टीप्लाई करने पर फोर्टी टू आ रहा है। मेरे को लाना कितना है, फोर हंड्रेड ट्वेंटी लाना है। अब इस कंडीशन में मुझे क्या करना पड़ेगा, तो अब देखो सबसे पहले तो आपके दिमाग में आना चाहिए नंबर बहुत बड़ा है। अगर अपन हम लोग क्या जानते हैं कि अगर अपन ट्वेंटी का टेबल ट्वेंटी टाइम पढ़े तो कितना आता है, फोर हंड्रेड आता है, और ये तो फोर हंड्रेड से भी ज़्यादा है। इसका मतलब ट्वेंटी और उसके बाद का नंबर कितना होता है, ट्वेंटी वन होता है। तो अगर मैं ट्वेंटी का टेबल ट्वेंटी वन टाइम पढ़ता हूँ तब कितना आएगा, तो देखो ट्वेंटी ट्वेंटी जब हमारा फोर हंड्रेड हो गया और वन टाइम और टेबल पढ़ूंगा तो ट्वेंटी और आ जाएगा, तो फोर हंड्रेड और ट्वेंटी मेरा फोर हंड्रेड ट्वेंटी हो जाएगा। ट्वेंटी का टेबल अगर मैं ट्वेंटी वन टाइम पढ़ता हूँ उस कंडीशन में, ठीक है। तो ये आपको कब, देखो मैं डायरेक्ट कैसे पहुंच गया पता है, क्योंकि मुझे स्क्वायर याद है। मैंने आपको कहा है ना कि ट्वेंटी तक आप टेबल भी याद कर लो और ट्वेंटी तक आप स्क्वायर्स भी याद करो, जिसको हम लोग रूट भी बोलते हैं, स्क्वायर बोलते हैं। जैसे कि वन के स्क्वायर वन होगा, टू के स्क्वायर फोर हो जाएगा, फाइव के स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक है, फोर्टीन के स्क्वायर वन नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। इस तरीके से आपको क्या करना है, स्क्वायर्स को याद कर लेना है कम से कम ट्वेंटी तक, ज़्यादा से ज़्यादा आप थर्टी तक भी याद कर सकते हो। उससे होता क्या है ना, स्क्वायर याद कर लेने से आपको कोई भी क्वेश्चन कहीं से भी अगर दिया हुआ है नंबर सिस्टम से तो आपका इजीली सॉल्व होगा। जैसे देखो यहाँ पर मुझे फोर हंड्रेड ट्वेंटी मिला था, तो मैं तो मुझे स्क्वायर याद है तो मुझे पता है कि ट्वेंटी ट्वेंटी जब फोर हंड्रेड होता है, इसका मतलब मुझे ट्वेंटी और उसके बाद का नंबर देखना चाहिए। तो मैंने बाद का नंबर देखा ट्वेंटी और ट्वेंटी वन, तो मेरा फोर हंड्रेड ट्वेंटी भी आ गया, और हम जानते हैं ट्वेंटी वन में से ट्वेंटी को माइनस करेंगे तो मेरा वन भी आ जाएगा। इसका मतलब यहाँ पर मुझे ट्वेंटी और ट्वेंटी वन लिखना है। तो किस तरीके से लिखेंगे, देखो ऐसे लिखेंगे, ये हो जाएगा मेरा फिफ्टीन एक्स का स्क्वायर, ठीक है, माइनस में आंसर को लाना है तो बड़ा वाला जो नंबर रहेगा वो माइनस में रहेगा, तो मैं माइनस ट्वेंटी वन एक्स पहले लिख लेता हूँ और उसके बाद में फिर प्लस में ट्वेंटी एक्स लिख देता हूँ। तो इससे होगा क्या, माइनस और प्लस माइनस भी हो जाएगा, बड़े नंबर में माइनस की साइन है तो माइनस की साइन भी उतर जाएगी। उसके बाद ये जो माइनस ट्वेंटी एट है ना इसको उतार दो आप। अब सॉल्व कर लो, क्या क्या कॉमन मिल रहा है, दोनों में एक्स कॉमन मिल रहा है, दोनों में थ्री कॉमन मिल रहा है, तो यहाँ पर मेरा फाइव एक्स बच जाएगा क्योंकि फाइव थ्री जाई फिफ्टीन होता है, और माइनस में यहाँ पर सेवन बच जाएगा क्योंकि सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन होता है और केवल एक ही एक्स है तो ये एक्स हमारे यहाँ पर लग जाएगा। उसके बाद इन दोनों में से मेरा क्या कॉमन मिल रहा है, तो फोर मिल रहा है, तो मैं प्लस फोर बाहर निकाल देता हूँ, तो फोर फाइव जब मेरा ट्वेंटी एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर एक्स भी लिखना पड़ेगा क्योंकि हमने केवल फोर बाहर निकाला है। और फिर हमारे पास फोर के टेबल में सेवन टाइम पे ट्वेंटी एट आता है, ठीक है। और सॉरी यहाँ पर माइनस की साइन है तो माइनस की साइन लग जाएगी। तो यहाँ पर भी फाइव में एक्स माइनस सेवन आ गया, यहाँ भी फाइव एक्स माइनस सेवन आ गया, तो बस इसको एक बार आप उतार दो इस तरीके से, ये हो जाएगा मेरा फाइव एक्स माइनस सेवन, इधर मेरे पास ये बच गया थ्री एक्स और ये हो गया फोर, ये हो गया आपका फाइनल आंसर। तो आप देखो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे ना मैथ में, आप उतना ही ज़्यादा एक्सपर्ट हो जाओगे, उतना ही जल्दी जल्दी आपसे सॉल्व होगा। इसीलिए प्रैक्टिस जरूर करो। और rs aggarwal की बुक की ये खासियत है कि आपको इतना ज़्यादा क्वेश्चन दे दिया जाता है कि आप ना चाह करके भी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करते हो, तो प्रैक्टिस जरूर कीजिए। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जैसे कि मैंने आपको फोर्टी फाइव वाला बता ही दिया है कि फोर्टी फाइव वाला सेम टू सेम थर्टी कौन सा नंबर था, थर्टी टू वाला है, है ना। तो forty five is as to as thirty two, ठीक है, दोनों एकदम सेम है, सेम टू सेम। तो वो आप वीडियो देख लेना थर्टी टू वाला। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching.